गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel AD smart classes में। हम लोग लेके आए आप लोगों के लिए हिंदी की क्लासेस और हम लोगों ने इसके पहले काफ़ी करीब बारह क्लासेस हम लोगों की हो चुकी हैं और अभी बीच में कुछ दिन नहीं क्लासेस हो पाई, थोड़ा कार्य पड़ जाने की वजह से कुछ ऐसे कार्य आ गए कि नहीं हम लोग क्लास दे पाए, लेकिन अब फिर से पुनः कंटिन्यू करते हैं। और जो बच्चे हिंदी पुलिस की तैयारी बेसिकली कर रहे हैं या और भी जो हिंदी के पर्टिकुलर तैयारी में लगे हुए हैं, उन लोगों के लिए क्लास ज़्यादा लाभदायक होगी। तो आज हम लोगों का, देखो हम लोग हिंदी में लगभग 40 परसेंट या 50 परसेंट तक कोर्स कवर कर चुके हैं 12 क्लासेस में, आप लोग देखिएगा। और कोर्सेज का मतलब ये हुआ जो हमारे एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ठीक। आगे अब हम लोग पढ़ते हैं जैसे संज्ञा हो गया, समास हो गया, ठीक, संज्ञा, समास, उपसर्ग हो गए, प्रत्यय हो गए। इसके बाद जब हम हिंदी साहित्य का इतिहास कुछ क्लासेस लेंगे तो मतलब ओवरऑल जो आपके लेवल का है, जो जिसे क्वेश्चंस आपके आते हैं, वो चीज़ें देख लेते हैं। तो आज हम लोगों की क्लास रहेगी संधि की, और इसको जो है आप लोग देखिए संधि वगैरह क्या है कि क्वेश्चन जरूर आते हैं, कोई भी एग्जाम हो, ऐसा टॉपिक है जो बहुत ही अगर समझा जाए, समझाया जाए तो ये कहीं से भी इससे क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, ठीक। तो संधि वगैरह क्या है, अक्सर हम लोगों को कंफ्यूजन हो जाती है अयादि संधि में, गुण संधि में। तो हम लोग आज अपने लेवल से पढ़ेंगे कैसे क्या करेंगे। और देखिए बेटा, आ, हो सकता है आज से संस्कृत की क्लास भी कंटिन्यू की जाए, तो जो सीटेट वाले बच्चे हैं, यूपी टेट वाले बच्चे हैं, आप लोगों की जानकारी में जो बच्चे हैं जिनको ज़रूरत है, आप उन लोगों तक इस चैनल को सेंड करिए, चैनल को भेज दीजिए कि भैया इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। और यहाँ पर आपको सीटेट संस्कृत की भी क्लासेज आप लोगों को मिलेंगी। तो आज से, आज हम लोगों की 24 तारीख है, तो आज से बेटा इसका भी क्लास हम संस्कृत की भी क्लासेस कुछ रखेंगे। और तो चलिए अभी तो हम लोग संस्कृत हिंदी पढ़ लेते हैं। तो आज हम लोगों का टॉपिक है हिंदी संधि, ठीक। तो संधि में बेटा है क्या कि देखो संधि जो शब्द है या संधि बेसिकली हमारा संस्कृत की जो संधियां हैं और हिंदी की संधियां, ठीक, तो अंतर कुछ नहीं है। बस ये है कि हम लोग हिंदी में जो क्वेश्चन आते हैं तो वो संस्कृत वाले शब्द नहीं होते, और जो हिंदी में जो संस्कृत में है वो संस्कृत वाले शब्द होते हैं। जो नियम हैं, जो रूल्स हैं, जो भी इसका क्राइटेरिया है, जो भी बनाने का मेथड है, जो भी संधि करने का मेथड है, जो भी उसको विच्छेद करने का मेथड है, वो सब सेम है, ठीक। तो संधि तो वही है ना भाई, जब दो शब्दों को जोड़ा, जो दो वर्णों को जोड़ा जाएगा, दो वर्णों को अलग किया जाएगा, तो चीज़ तो वही होगी, है ना, चाहे वो हिंदी हो या संस्कृत हो। लेकिन जो ये प्रक्रिया आई ये हमारी आई संस्कृत से, ठीक। तो देखो संधि है क्या, संधि की परिभाषा क्या है? तो संधि की परिभाषा है कि दो वर्णों के मेल से, भाई, होता क्या है कि जब संधि होती है, संधि में किसका मेल हो रहा होता है? वर्णों का मेल होता है। समास में किसका मेल होता है? पदों का मेल होता है। दो पद होते हैं, है ना? और कारक में क्या होता है? वाक्यों का मेल होता है है ना? तो संधि में वर्णों का, समास में पदों का और कारक में वाक्यों का। क्वेश्चन आ जाएगा कि भाई किसका संयोग होता है समास में? तो पदों का संयोग होता है। समास में आप कभी वर्णों का संयोग नहीं कर पाओगे, क्योंकि वर्णों का संयोग जहाँ होगा उसी को हम क्या बोलेंगे? संधि बोलेंगे। ठीक? तो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे हम क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। ठीक? इसके लिए संस्कृत में बहुत अच्छी परिभाषा आई है, जब संस्कृत पढ़ाएँगे तब बताएँगे। अभी यहाँ पर समझ लो, वर्णानाम परस्परम विकृतिमत संधानम संधि। वर्णों के परस्पर विकृत हो जाने की अवस्था, उससे जो एक नया वर्ण बने ऐसी अवस्था, वो हमारी क्या कहलाती है? संधि कहलाती है। ठीक? संधि महर्षि पाणिनि ने संधि शब्द का प्रयोग नहीं किया, मतलब संधि शब्द का प्रयोग उन्होंने नहीं किया। संधि के लिए उन्होंने क्या शब्द बोला? हमारे व्याकरण शास्त्र में संहिता आता है। व्याकरण शास्त्र में संस्कृत में संधि शब्द का प्रयोग नहीं है, संधि की जगह संहिता बोलते हैं। क्या बोलते हैं? संहिता। और संहिता का के लिए संहिता है क्या? तो परः सन्निकर्षः संहिता। ठीक, देखो ये ना समझना जो हिंदी वाले बच्चे हैं, ये बिल्कुल ना समझना कि ये कुछ आउट ऑफ सिलेबस बताया जा रहा है। ये क्वेश्चन बन सकता है कि भैया हिंदी व्याकरण शास्त्र में इसका नाम क्या है, तो संधि है, और संस्कृत व्याकरण शास्त्र में नाम क्या है, क्या नाम आया है, महर्षि पाणिनि के द्वारा किस नाम को द्योतित किया गया है, तो इसी संधि को ही क्या बोला गया है, संहिता बोला गया है। ठीक, परा सन्निकर्षा संहिता मतलब क्या हुआ, वर्णों का अतिशय हो जाना, अतिशय निकट आना, ठीक, और फिर उनमें जो विकार उत्पन्न हो जाए वही हमारा क्या कहलाता है, संहिता कहलाता है या संधि कहते हैं। तो ये दोनों क्या हैं, सेम ही चीजें हैं, संहिता और संधि। ठीक, जब दो वर्ण हम परस्पर नजदीक ले आते हैं, जैसे देखो बेटा इसको पढ़ो, उत और लेख। ठीक, अब सुनो, संहिता का मतलब परा सन्निकर्षा, इन दोनों को बहुत सन्निकट ले आएँगे। अब इनको मिला के पढ़ो, उत्लेख उल्लेख उत्लेख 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 उल्लेख उल्लेख, तो ता हमारा ला में निकलता है जब हम जल्दी बोलते हैं, उल्लेख है ना, तो ता हमारा ला में परिवर्तित हो जाता है। यहाँ संधि कौन सी है, तोरली सूत्र से यहाँ पर तोरली संधि हुई। तो बात ये हो गई कि अब उत्लेख, ऐसे ही जो हम संहिता है, ये हमारा वर्णों का परस्पर सन्निकट आना, अतिशय निकट आ जाना, फिर उनमें जो विकार उत्पन्न हुआ, वो हमारा क्या कहलाया? संहिता कहलाया। व्याकरण, हिंदी व्याकरण शास्त्र में इसी को क्या बोल दिया गया? संधि बोल दिया गया। ठीक, कोई समस्या? इसके बाद देखें हम लोग तो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है बेटा, उसे संधि कहते हैं। ठीक, अब यहाँ पर अगर हम लोग इसकी परिभाषा संस्कृत में देख लें तो वर्णानाम परस्परम विकृतिमत संधानम संधि। ठीक, वर्णों के परस्पर, वर्णों का परस्पर अतिशय पास होकर उनका विकृत हो जाना, ये हमारा क्या कहलाता है? जो विकार उत्पन्न होता है वो हमारा क्या कहलाता है? संधि कहलाता है। ठीक, उसी को हम इंग्लिश में, जब आप इंग्लिश में ज्वाइनिंग जो वर्ड्स टर्म्स होते हैं उनको ज्वाइन कर दिया जाता है, जो लेटर्स होते हैं, ठीक, तो इंग्लिश में इसको ज्वाइनिंग, संधि, संहिता, ये सब हमारे क्या है? एक ही चीज है। ठीक, आगे चलते हैं। देखो बेटा, जो हमारी संधि है वो कितने प्रकार की है? संधि के भेद, किसके? संधि के। तो बेटा संधि के भेद कितने हैं? तीन हैं। संधि के कितने भेद हैं? तीन भेद हैं। देखो आप लोगों ने दो चीजें, तीन चीजें पढ़ी। जब देखो सब कुछ वर्णमाला पर आधारित है, अगर वर्णमाला जिसको कंफर्म है, इसलिए सबसे पहले क्या पढ़ाया जाता है आप लोगों को? वर्णमाला पढ़ाया जाता है ना। तो वर्णमाला पहले हम, ऐसे ही जब हम संस्कृत पढ़ते हैं तो हम लोग जो हमारे चौदह महेश्वर सूत्र हैं उनको पढ़ाया जाता है, है ना। तो चौदह महेश्वर सूत्रों पर ही जितना व्याकरण शास्त्र है वो आधारित है। ऐसे ही हमारा क्या है कि जो हमारी हिंदी वर्णमाला है उस पर आधारित है संधि, जैसे स्वर, व्यंजन और विसर्ग। अब देखो जब स्वरों का स्वरों के साथ संयोग होता है, ठीक, स्वरों का स्वरों के साथ विकार उत्पन्न हो, तो वहां पर हमारी कौन सी संधि हो जाएगी? मतलब जैसे हमारे पास दो शब्द हैं और इसका अंतिम वर्ण और इसका अंतिम वर्ण, जब ये भी स्वर होगा ये भी स्वर होगा, तो फिर दोनों स्वर संधि तो कहलाएंगी। तो जो संधि होगी वो कैसी संधि कहलाएगी? स्वर संधि कहलाएगी। अब उसी जगह यहां पर बेटा व्यंजन हो और यहां स्वर या व्यंजन हो, तो ये कौन सी संधि हो जाएगी? व्यंजन संधि हो जाएगी। भाई जब व्यंजन वर्ण का व्यंजन या स्वर वर्ण के साथ संयोग हो, संहिता हो उसकी, अतिशय निकट आ जाए, विकृति हो जाए, तो वो हमारी कौन सी संधि हो जाएगी? व्यंजन संधि हो जाएगी। और जब स्वर का स्वर के साथ हो, तो कैसी संधि हो जाएगी? स्वर संधि हो जाएगी। और जब विसर्ग का स्वर या व्यंजन के साथ संयोग हो या संहिता हो तो वो हमारी विसर्ग संधि हो जाएगी। तो अब ऐसे ये क्लियर हो गया कि हमारी संधियाँ कितने प्रकार की हैं? तीन प्रकार की हैं। नंबर एक में हमारा आ जाएगा स्वर संधि, नंबर दो में हमारा आ जाएगा व्यंजन संधि, और नंबर तीन में आ जाएगा आपका हाँ विसर्ग संधि। यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन? अगर कोई पूछ ले कि भैया संधि के कितने भेद हैं, तो संधि के कितने भेद हैं? तीन भेद हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। ठीक, अब देखो यहाँ पर हम लोग पढ़ते हैं सबसे पहले स्वर संधि। सबसे पहले कौन सी संधि को पढ़ेंगे? सबसे इंपॉर्टेंट संधि है बेटा, ज्यादातर क्वेश्चन इसी से आते हैं। ठीक, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहले हम लोग देखेंगे स्वर संधि। तो स्वर संधि देखने के लिए देखो हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। स्वर संधि, हम लोग हिंदी की क्लास पढ़ रहे हैं इसलिए ज्यादा संस्कृत में के जो टर्म्स आएंगे बताते रहेंगे, बाकी देख लो। हिंदी में स्वर संधियां हमारी कितनी बताई गई? तो देखो दीर्घ संधि, गुण संधि, यण संधि, वृद्धि संधि, अयादि संधि। कितनी हो गई? पांच संधियां हो गई। तो ये स्वर संधियों को भी पांच संधियों में विभक्त कर दिया गया, मतलब पांच टाइप्स इसके बता दिए गए। स्वर संधियों के भी पांच भेद बता दिए गए। वैसे और भी हैं, पूर्व रूप है, पर रूप है, प्रकृति भाव संधि है, तो कितनी हो गई? आठ हो गई। लेकिन संधि जो है वो आ, हिंदी हम लोग पढ़ रहे हैं, हिंदी में देख लो पांच संधियों से इसी से क्वेश्चन रहेंगे। ठीक, वृद्धि, दीर्घ संधि, गुण संधि, यण संधि, वृद्धि संधि और अयादि संधि। ठीक, अब हम लोग इनके बारे में समझ लेते हैं। देखो दीर्घ संधि, देखो हम लोग यहां पर इतना तो पता चल गया कि भैया जब स्वर का स्वर के साथ संयोग या संहिता होगी, स्वर का स्वर के साथ विकृत होगा, स्वर स्वर के साथ विकृत होंगे, तो वहां पर जिस संधि का निर्माण होगा वो हमारी स्वर संधि कहलाएगी। तो स्वर हम अपने पहले जान लेते हैं कौन कौन से हैं। स्वर कौन कौन से हैं? वैसे दीर्घ री का हिंदी में काम नहीं है, केवल री ले लो। ठीक, री का भी काम नहीं है। ए ए बस इतने ही तो स्वर हैं। बताओ कि इससे ज़्यादा है स्वर? नहीं है ना? देखो अच्छा। अब हमारा जो दीर्घ संधि है, दीर्घ संधि ये कहता है कि जब सवर्ण सवर्ण स्वर अगर एक साथ हो, जैसे दो शब्द हैं, उनका अंत्य और दूसरे वाले का प्रथम वर्ण सेम स्वर हो मतलब स्वर क्या हो, समान हो तो वहाँ पर हमारा क्या हो जाता है, मिलके दोनों दीर्घ हो जाते हैं। जैसे आ का दीर्घ क्या कहा जाएगा? दीर्घ आ, है ना? इसका दीर्घ क्या है? ये है। इसका दीर्घ क्या दीर्घ क्या है? ये है। तो देखो, जैसे यहाँ पर हम एक उदाहरण देख लेते हैं, लघु धन ऊर्मि, तो क्या हो जाएगा? अब ये देखो, ये यहाँ पर क्या है? छोटा ऊ है, यहाँ पर भी क्या है? अब ये दोनों मिलके छोटा ऊ और छोटा ऊ दोनों समान स्वर हुए कि नहीं हुए? अब दोनों समान स्वर मिलके क्या हो जाएँगे? सवर्ण स्वर हैं तो वो क्या हो जाते हैं? दीर्घ हो जाते हैं। संस्कृत में इसके लिए आया अका सवर्णे दीर्घा। अक प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले जो स्वर वर्ण हैं वो अगर अपने स्वर वर्णों के साथ, सेम स्वर वर्णों के साथ आते हैं तो क्या हो जाते हैं? उनका दीर्घ हो जाता है। तो देखो, अब ये मिलके क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा। बाकी मिला के लिख दो, तो ये इसमें ये वाली मात्रा जोड़ दो, क्या हो जाएगा? हो गया। ऐसे देखो, जैसे आपने, अरे ये सिंपल सा देख लो, विद्याधन आलय। अब देखो विद्या में ये कौन सा स्वर है, कौन सा वाला आ है? दीर्घ आ है ना। तो देखो यहाँ से जब स्वर हटाओगे तो ये बेटा ये बचेगा ना, ऐसे बचेगा ना। इसके बाद हमारे पास आ गया आ, इसके बाद एक ये वाला आ आ गया। अब ये संधि ये कहती है कि भैया जो हमारे ये स्वर वर्ण हैं ये अगर समान है तो ये मिलके क्या हो जाएँगे? दीर्घ हो जाएँगे। तो दीर्घ इनका यही तो होगा, दीर्घ आ। और बस इसके आगे वाले ये लिख दो। अब देखो इनको ज्वाइंट कर दो, मिला दो, विद्यालय, है ना। तो कहने का मतलब आपको पहले तो समझ लो, बाकी होगा क्या कि जब प्रश्न आएँगे तो प्रश्न में आपको संधि विच्छेद दे दिया जाएगा या संधि करने को संधि आ जाएगी, उसमें किस प्रकार की संधि है ये बता दिया जाएगा। तो पहले जब तक हम उसके भेद नहीं पढ़े रहेंगे तब तो पता नहीं चलेगा। अगर समान स्वर वर्ण आ रहे हैं और वो मिलके दीर्घ हो जा रहे हैं तो वो हमारे क्या कहलाएंगे? दीर्घ संधि कहलाएंगे। तो हम लोग इसके बारे में यहाँ पर ऐसे देख लेते हैं। बेटा जहां ना समझ में आए पूछ जरूर लेना, ठीक। स्वर संधि में हम सबसे पहले पहला भेद इसका पढ़ते हैं दीर्घ संधि, ठीक। अच्छा देखो, जब हम वर्णों को वर्णों की संहिता कर रहे होते हैं उसको हम संधि बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं? संधि बोल देते हैं। लेकिन जब उन्हीं का हम उन्हीं को अलग अलग कर रहे होते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं? तो वो विच्छेद कहलाता है। संधि विच्छेद करते हैं ना। जैसे आपको कोई दे दिया जाए प्रश्न, जैसे दे दिया जाए वनोत्सव, तो अब यहां पर इसका आपने संधि विच्छेद किया वन धन उत्सव, है ना। तो ये क्या कहलाया? ये जो आपने किया ये इसका क्या किया? विच्छेद कर दिया, दोनों टर्म्स अलग अलग कर दिए। अब इन्हीं दोनों को अगर संधि करनी है तो संधि करके क्या बनेगा? वनोत्सव बन जाएगा। कोई दिक्कत? तो संधि विच्छेद करने को आएगा या तो फिर संधि करने को आ जाएगा, ठीक। अच्छा देख लेते हैं, अब इसके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक। ये इसका नहीं है वनोत्सव, ठीक है, ये गुण संधि का है, जो पता चला आप दीर्घ संधि समझ लें। तो इसके कुछ एग्जाम्पल देख लो। जैसे इसका क्या बन जाएगा? अब यहां पर देखो इसमें कौन सा स्वर है? पुस्तक में, पुस्तक में कौन सा स्वर है? नहीं, जो पुस्तक शब्द है इसमें स्वर बताओ, अंत स्वर कौन सा है? तो देखो ये ऐसे ही तो लिखा है, है ना, इस का में ह्रस्व आ जुड़ा हुआ है तो पुस्तक बना हमारा। अब इस पुस्तक में जो ये आ है और ये बड़ा आ, ये दोनों मिलके क्या बन गए? दीर्घ आ। और ऐसे बेटा आप लोग मिला लो, क्या बन जाएगा? पुस्तकालय बन गया, ठीक। तो यहां पर आप लोग ये देखो, इस संधि में ऐसे समझ लो कि जब आ या आ, इनके साथ ह्रस्व आ या दीर्घ आ मिल जाए तो बेटा क्या बन जाएगा? आ बन जाएगा। इसके बाद ई या दीर्घ ई, इसके साथ ह्रस्व ई या दीर्घ ई, ये मिल जाए तो दीर्घ ई बन जाएगी। उ या दीर्घ उ, ऐसे ह्रस्व उ या दीर्घ उ, ये मिल जाए तो क्या बन जाएगा? दीर्घ उ बन जाएगा। तो ये मिलके क्या बन जाएगा? दीर्घ री बना देगा। ठीक, यहाँ तक समझ में आ गया? ऐसे ही हम लोग इसका देख लो। अच्छा आ का तो तुमने एग्जाम्पल देख लिया, ई का देख लो। जैसे रविधन इंद्र बनाओ, क्या बनेगा? हाँ, रविधन इंद्र क्या बन जाएगा? रवींद्र। क्या बनेगा? रवींद्र। ठीक। अच्छा, इसका देखो, ऊ का देख लो, भानुधन उदय क्या बन जाएगा? भानुधन उदय। तो उ जो हमारा है उसको दीर्घ कर दो। अब बोलो भानुदय क्या बन जाएगा? भानुदय बन जाएगा। कोई दिक्कत है यहां तक? अच्छा देखो, जैसे रजनी धन ईस क्या बन जाएगा? रजनीश बन जाएगा। कुल मिला के जब समान स्वर वर्ण आ रहे हैं तो ये हमारे क्या हो जाएंगे? अपने ही वर्ण का ये दीर्घ हो जाएंगे। रजनी धन ईश, ठीक, तो रजनीश हो गया है। कपिधन इंद्र, कपिधन इंद्र क्या हो जाएगा? कपींद्र हो जाएगा। कविधन इंद्र कवींद्र हो जाएगा, है ना। तो ऐसे करके हम जितने भी रहेंगे बना लेंगे। ठीक, देखो जैसे कुश धन आसन क्या बन जाएगा? कुशासन हो जाएगा। भाई यहां पर हमारा ह्रस्व आ है, यहां पर ह्रस्व आ किसको किसको दिख रहा है? सबको दिख रहा है ना भाई। जो हमारा तालव्य शाह है इसमें हमारा ह्रस्व आ है कि नहीं है? जो ये वाला शाह बनाया हमने इसमें ऐसे ही तो है ये।
और ऐसे, है ना? तो एक ह्रस्व आ इसके साथ हो गया, दीर्घ आ इसके साथ हो गया, कुशासन बन गया, ठीक? तो हमारी समझ से दीर्घ संधि सिंपल है, दीर्घ संधि समझ में आ गई होगी, समान स्वरवर्ण होते हैं, समान स्वरवर्णों को हम क्या करते हैं, उसका दीर्घ कर देते हैं, ठीक? दीर्घ कर क्या देते हैं, दीर्घ हो जाता है। आप बोल के देखो, भानुदय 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 बोल के देखो, जल्दी जल्दी बोलो, भानुदय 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 भानुदय, तो निकलेगा क्या, भानुदय निकलेगा ही। समझ रहे हो कितना साइंटिफिक चीजें हैं। अगर आप लघुधन ऊर्मि लघुधन ऊर्मि लघु ऊर्मि लघु ऊर्मि लघु ऊर्मि, तो लघुर में निकलेगा ही। पुस्तकालय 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 पुस्तकालय, अगर इसको हम बिल्कुल मिनी सेकंड में बिल्कुल जल्दी से उनको दोनों को संगीता कर दें, पुस्तकालय पुस्तकालय पुस्तकालय, तो पुस्तकालय निकलेगा ही। समझ रहे हो? तो कहने का मतलब जो हम उच्चरित करते हैं जैसे वैसे अगर जो निकल रहा है वही चीज तो उस नियम में आएगी, है ना? तो ऐसे हो गया। अच्छा आ, इसको हटा देना, समझ लो नोट तो आप लोगों को कई बुक्स में मिल जाएंगी चीजें, संधि तो आप कहीं भी किसी भी बुक्स में देख सकते हो, है ना? अच्छा अब देखो बेटा, अभी तक था क्या कि आ, हम लोगों ने ये सारे स्वरवर्ण हमारे इधर आ गए और इन सारे स्वरवर्णों के साथ उसी के सेम स्वरवर्ण अपने के दीर्घ हो गए। अब क्या करेंगे हम लोग, दूसरी संधि पढ़ते हैं, कौन सी? गुण संधि, ठीक। गुण संधि में होता क्या है कि आप इन दो स्वर वर्णों को, आप इन दोनों स्वर वर्णों को क्या करिए, इधर रख दीजिए पहले, ठीक। मतलब आ या दीर्घ आ, ह्रस्व आ या दीर्घ आ, अगर इसके बाद हमारा ई या दीर्घ ई आ रहा है तो वो क्या हो जाएगा बेटा, ए हो जाएगा, ठीक। ह्रस्व आ या दीर्घ आ, इसके बाद अगर उ या दीर्घ उ आ रहा है, भाई देखो ह्रस्व आ या दीर्घ आ के बाद अगर तुम यहां से ही स्टार्ट करोगे तो वो तो दीर्घ संधि में आ जाएगा, क्योंकि दीर्घ आ बना देगा। तो इन दोनों को पहले ले लो, अब इनके बाद इनको रखो, इन दोनों को, फिर इन दोनों को, फिर इनको रखो, ठीक। तो अब होगा क्या कि यहां पहले उ और उ को रख के देख लो तो ये बना देगा ओ, अब आ या दीर्घ आ, इसके साथ अगर हम री जोड़ें तो क्या बना देगा ये? अर। ठीक? ए, ओ और अर। क्या हो गया? ए, ओ और अर। जैसे अब ये अर क्यों हुआ, जब हम संस्कृत में पढ़ाएँगे तो बताएँगे, क्योंकि इसमें कुछ संस्कृत के सूत्र लगेंगे, संस्कृत व्याकरण के सूत्र लगेंगे, ठीक? उरण रपरा लगेगा अर ही क्यों हुआ, रा क्यों नहीं हो गया, रपर होके आएगा, आ होगा, रा आ जाएगा, ये एक थोड़ा विस्तृत अध्ययन का विषय है, ठीक? तो जब संस्कृत की संधि पढ़ाएँगे तब बताएँगे, क्योंकि आप लोगों को संस्कृत से मतलब है नहीं, अगर हम सूत्र इसमें लिख भी देंगे तो उससे मतलब रहेगा नहीं, ठीक? जब संस्कृत वाले बच्चों को बताएँगे तो वहाँ पर आप लोग भी समझ सकते हो। अब इतना समझ लो कि अगर आ और दीर्घ आ के बाद अगर हमारी री आ रही है तो वो क्या हो जाएगी? अर होके आएगी, जैसे ब्रह्मधन ऋषि तो क्या हो जाता है? ब्रह्मर्षि बन जाता है, अर होके आ जाता है। सप्तधन ऋषि क्या बन जाता है? सप्तर्षि बन जाता है। राजधन ऋषि या राजा ऋषि तो राजर्षि बन जाता है है ना? तो ऐसे करके आप ये समझ लो, इसके एग्ज़ाम्पल देख लो, जैसे नर धन ईस क्या बन जाएगा? भाई यहाँ पर हमारा कौन सा है? यहाँ पर ह्रस्व आ है, ये दिख रहा है सबको कि नहीं दिख रहा है? अगर नर में आपको अंतवर्ण आ दिख रहा है तब तो आप लोग सही पढ़ रहे हो, और अगर नर में केवल रा दिख रहा है तो गलत पढ़ रहे हो। नर में क्योंकि जो रा है वो हमारा आ को लिए हुए है है ना? वैसे तो रा ऐसे हलंतिक हुआ ना, तो नर में जब हम इसको हटा देंगे तो इसमें स्वर कौन सा जुड़ा हुआ है? आ जुड़ा हुआ है। अब इसके बाद आ के बाद हमने ई कर दिया, तो अब देखो आप ये देखो, आ आ के बाद अगर ई या ई है तो वो क्या हो जाता है? ए हो जाता है ना। तो इसको बेटा ए कर दो यहाँ पर, ऐसे कर देंगे बताओ। इसके बाद यहाँ बचा क्या? नर बचा, और यहाँ इस नहीं। अब ये दोनों मिलके विकृ विकृत हो गए ना, दोनों ने मिलके बना क्या दिया? दोनों ने मिलके क्या बनाया? ए बना दिया, है ना। तो इन दोनों का तो काम खत्म हो गया ना। अब देखो इन दोनों ने मिलके यहाँ का आ और यहाँ का ई, तो यहाँ पर केवल क्या बचा जब ई तक चला गया? केवल ये तालव्य शाह बची। अब इन दोनों को मिला के लिख दो, मिला के तो लिख ही लोगे, नहीं लिख पाओगे। हमने ना बनाया, रा बनाया, रा में एक ही मात्रा लगा दी और ये है ना। ऐसे देखो इसको आप लोग बनाओ, क्या हो जाएगा? नरेंद्र हो जाएगा, ठीक।
राजेंद्र हो गया, है ना? अच्छा अब देखो, ये वाले एग्जाम्पल देख लो, जैसे इसके एग्जाम्पल देख लो, जैसे हमारे पास कोई शब्द है महाधन उत्सव, तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर कौन सा स्वर है? दीर्घ आ है है ना? दीर्घ आ के बाद यहाँ पर हमारा उ है, ह्रस्व उ, ये दोनों मिलके बेटा क्या बन जाएंगे? ओ बना देंगे। ओ कर दो भाई साहब। यहाँ बचा क्या हमारे पास? यहाँ केवल मह बचा था, है ना, और ये सौ बचा था। अब दोनों को, तीनों को, सबको मिला के बोल दो एक बार, महोत्सव, है ना? ऐसे ही बनाओ, इसका बनाओ। हाँ अच्छा, इसका बनाओ एक, इसका बनाओ सारे लोग, इसका बना के बोल के बताओ हमको जल्दी से। मानव धन इतर, हाँ बहुत बढ़िया, क्या बना? मानवेतर। क्यों भाई? मानव में जो ह्रस्व आ है और इसके बाद ई है, तो आ और ई मिलके क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, तो मानवेतर, है ना, मानवेतर बन जाएगा। अच्छा, और कुछ एग्जाम्पल इसके पहले देख लो, जैसे इसके तो हमने बता ही दिए, ब्रह्म और ऋषि, तो बेटा क्या हो जाएगा? ब्रह्मर्षि हो जाएगा। देखो कैसे हुआ, तुम्हें बता रहे हैं, एक बार ऐसे समझ लो एक बार। जैसे सप्त धन ऋषि, अब देखो सप्त ऐसे लिखा हमने, ता को हलंतिक कर दिया, तभी तो इससे स्वरवर्ण अलग होगा। ऐसे इसके बाद बेटा ऋषि, री और ये सी। अब देखो यहां जो आपका ये है आ और री, ये मिलके क्या हो जाएगा? आ और री मिलके अर हो जाएगा। तो यहां पर इसको तो हम ऐसे ही लिख देंगे, सप्त, और ये हमने लिखा अर, और ये लिख दिया जो बचा हमारे पास सी, है ना। अब देखो ता में ये आ जुड़ जाएगा कि नहीं जुड़ जाएगा? भाई स्वरवर्ण का तो संयोग हो जाएगा, तो हमारे पास ये क्या हो जाएगा?
सब तो हो गया। और ये देखो हलंतिक रहा है ना, स्वर वर्ण के पहले है, तो अब ये किसमें पहुंच जाएगा? ऊपर चला जाएगा, जिसको आप लोग हिंदी में उड़ंती राह बोलते हो, है ना, ऊपर की तरफ पहुंच जाएगा। तो अब ये क्योंकि इस, इससे स्वर के पहले जस्ट आ रहा है, तो यहां पर हमारा क्या हो जाएगा? ऐसे, ठीक। तो क्या बन गया? सप्तर्षि बन गया। ऐसे ही ब्रह्मर्षि बन जाएगा, है ना। तो इसके एग्जाम्पल हो गए। अच्छा, कुछ एग्जाम्पल हम लोग अब देख लेते हैं, ठीक। देखो इसका बनाओ, अल्पधन इच्छा, क्या बन जाएगा? अल्पधन इच्छा, तो अल्पेक्षा बन जाएगा। भाई अल्प और इच्छा, आ है, ई है, ए हो जाएगा, अल्पेक्षा हो जाएगा, ठीक। इसके बाद देखो, अच्छा बेटा उमेश का संधि विच्छेद करो, उमेश का संधि विच्छेद करो, हैं? उमेश का क्या हो जाएगा? देखो क्या बताया, उमधन। अच्छा देखो बेटा, यहां संधि विच्छेद तुमने किया, लेकिन क्या ये बताओ, ईस शब्द तो चलो सार्थक है, लेकिन क्या उम शब्द सार्थक है? नहीं है ना। मतलब दो सार्थक वर्णों का मेल होना चाहिए। किनका होना चाहिए? तो अब भाई यहां वर्णों के मेल से जो शब्द बने वो सार्थक हो। अब इसका कोई अर्थ ही नहीं निकल रहा है, तो ऐसा करो ना, यहां पर उमा कर दो भाई, दीर्घ आ के बाद भी ई आएगा तो ए हो जाएगा। आपने नियम तो यही पढ़ा ना। तो जब आ या दीर्घ आ के बाद ई या दीर्घ ई आएगा तो क्या बन जाएगा? ए बन जाएगा। तो भाई साहब ए तो बन रहा है उमेश, है ना। तो उमा धन ईस, संधि विच्छेद समझ गए? उमा धन ईस। हमें अगर विच्छेद करना है, पदच्छेद करना है, तो ऐसे वर्ण आने चाहिए जो कैसे हों, कैसे हों, सार्थक हों, ठीक। अच्छा आगे और बताएं कादे?
देखो बेटा, स्वेच्छा का करो संधि विच्छेद। स्वेच्छा, स्वेच्छा का क्या हो जाएगा? हाँ, स्वाधन इच्छा, आने तो लगा, स्वाधन इच्छा, ठीक। गुण संधि हो गई ना। जहां पर ए ओ अर अल ऐसे दिख जाएं तो वो हमारे सब क्या कहलाएंगे? गुण संधि में आएंगे, ठीक। नरेंद्र, ठीक। आगे चलें। इसके बाद बेटा हम लोग आते हैं यण संधि में। पहले वृद्धि संधि देख लो, ठीक। वृद्धि संधि में क्या होगा कि अगर आ और दीर्घ आ, इनके साथ अगर ए या ए आ रहा है तो ये क्या हो जाएंगे? इनकी वृद्धि संज्ञा, मतलब जो वृद्धि वाले हैं वो वाले हो जाएंगे। जैसे ए और ए, इसमें वृद्धि संज्ञा कौन सा है? ऐ है, तो ऐ हो जाएगा, ठीक। आ या आ, ओ या ओ, ये आएगा तो औ हो जाएगा। कोई दिक्कत? मतलब इनको देखो ऐसे शॉर्टकट ऐसे भी समझ सकते हो, थोड़ा डिटेल में। आ या आ है, इसके बाद ए आ रहा है तो भाई साहब ए हो जाएगा। इन्हीं के बाद अगर ए आ रहा है तो भी ए हो जाएगा। इन्हीं के बाद अगर ओ आ रहा है तो औ हो जाएगा। और अगर इसी के बाद औ आ रहा है तो भी औ हो जाएगा, ठीक। कोई समस्या? मतलब कहने का ये हुआ भाई, आपने जो यहाँ पर स्वर हमने पढ़ाए थे आप लोगों को, आ आ, ई ई, उ उ, री, ए ऐ, ओ औ। तो देखो बेटा, पहले इनके साथ समान स्वरों को रखा है ना, अब आ आ के साथ हमने यहां तक रख दिया, अब इसी आ आ के बाद हमने इन चारों को रख के देख लिया, हो गए ना स्वर वर्ण आपस में। तो अब देखो अगर इनके साथ ये आ रहा है, जैसे देखो तो क्या हो जाएगा? ममैसा हो जाएगा। ऐसे देख लो, ये वाला एग्जाम्पल ये तो संस्कृत में हो जाएगा। देखो मत ऐक्यम क्या हो जाएगा? अब देखो ये हमारा ह्रस्व आ है, यहां पर, यहां पर कौन सा है स्वर? ए है। ये दोनों मिलके क्या हो जाएंगे? ए हो जाएंगे। मत ऐसे ही था, ए जोड़ दो और ये क्यम जोड़ दो। अब भाई साहब इसमें ता में ए जोड़ दो, तो लिखा ऐसे जाता है, मात्राएं दो ऐसे जुड़ जाती हैं, मतैक्यम हो गया। कोई समस्या? मतलब कहने का अगर आप सीरियल से चलोगे, उसके नियम से चलोगे तो गलत कभी नहीं होगा, है ना। अगर मतैक्यम का आपको आ जाए संधि विच्छेद करिए।
तो क्या करोगे? मत धनैक्यम, है ना? क्यों? यहाँ पर कौन सी संधि हो रही है? वृद्धि संधि हो रही है। मतलब आ, ह्रस्व आ या दीर्घ आ के बाद अगर हमारा ए, आई मतलब जो हमारे संधि स्वर वर्ण है मतलब जो हमारे संयुक्त स्वर वर्ण हैं, ये आते हैं तो ये अपने का, इनकी जो वृद्धि संज्ञक होते हैं वो हो जाते हैं, ठीक? जैसे देखो, स्वाधन ऐच्छिक तो क्या हो जाएगा? स्वैच्छिक हो जाएगा। ए हमारा ए हमारा किसमें? इसमें इसमें मात्रा लग जाएगी, ए स्वैच्छिक वृद्धि हो जाएगी इसकी, ठीक? इसके बाद देख लो, महाधन औदार्य तो क्या बन जाएगा? यहाँ जो औ आ है, औ है, ये मिलके औ ही बन जाएँगे तो महोदार्य हो जाएगा। इस हा में औ की मात्रा जुड़ जाएगी, महोदार्य, ठीक, महोदार्य बन जाएगा, ठीक। अच्छा और देख लो, इसमें क्या हो जाएगा? वनौषधि हो जाएगा, ठीक, वनौषधि हो गया। अब देखो यहाँ पर औषधि कर, औषधि करके ना बनाना, क्योंकि भाई साहब औषधि का अर्थ नहीं होगा, सार्थक नहीं होगा, वो निरर्थक हो जाएगा। औषधि तो वन धन औषधि वनौषधि, ठीक। महा तो ऐसे करके जितने हमारे बनेंगे, महाधन औदार्य महोदार्य बन जाएगा, ठीक। जलधन ओघा जलौघा बन जाएगा, ठीक। जलधन ओ, अब ओ आएगा तो भी तो हमारा ओ हो जाएगा, है ना। तो ऐसे करके देखो, एक दो एग्जाम्पल और देख लो। देखो जैसे तथा धन एव क्या बन जाएगा? तथा धन एव, इसकी वृद्धि हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी तो ए बन जाएगा, और यहाँ तथ ऐसे लग जाएगा, वह ये बचेगी। अब मिला के लिख दो तथा, ठीक। ऐसे ही सदैव बन जाएगा, सदा धन एव क्या बन जाएगा? सदैव। बताओ कोई समस्या? अच्छा एक दो के संधि विच्छेद करिए आप लोग, हम बोल रहे हैं, ठीक।
इसका करो, इसका करो बेटा। ए, ये सुनो गलत लिख गया था, दे वै स्वर, ईश्वर ई कहाँ आ जाएगा? हाँ क्या होगा? देवधन ऐश्वर्य, ऐश्वर्य शब्द होता है ना। अब इसको हम लोग आ है और ए है, ये मिलके हमारा यही दीर्घ वृद्धि हो जाएगी इसकी। देव ऐश्वर्य मिला के लिख दो, वहां में ए की मात्रा जोड़ दो, ऐसे बन जाएगा, बाकी सब वही हो जाएगा, देव ऐश्वर्य हो जाएगा। ठीक, अब हम लोग आगे चलते हैं। ठीक, अब बेटा आते हैं हम लोग यण संधि में। कौन सी संधि में आते हैं? यण संधि। ठीक, यण संधि हमारा क्या कहता है कि भैया अगर ई उ, पहले हम लोगों ने आ और दीर्घ आ को रखते रहे पहले, अब ये जो आगे वाले इनको भी तो आगे रख के देख लें, है ना। अगर आ, ई ई है या उ उ है, इसके बाद री, अगर इनके बाद कोई भी असमान स्वर आ जाए, क्या आ जाए? कोई भी असमान स्वर आ जाए। असमान स्वर बेटा समझ गए? असमान स्वर का मतलब हुआ ये ना हो, उसके जस्ट बाद ये ना हो, बाकी कोई भी स्वर आ जाए। ठीक, तो देखो क्या हो जाता है, ई का हमारा क्या हो जाता है, या आदेश हो जाता है। ई को क्या आदेश हो जाता है? या। ऊ को क्या आदेश हो जाता है? और री को क्या आदेश हो जाता है? रा। अब देखो यहां ई को या आदेश हो जाता है, मतलब ई का या हो जाता है। ठीक, जैसे अभी हम लोग देखेंगे प्रति धन एकम, तो देखो अब समझो, प्र ऐसे लिखेंगे ना, ई की मात्रा ये अलग कर दी, इसके बाद ए क म, अरे चलो प्रत्येक कर लो, ठीक? तो देखो, एक कर दिया। अब यहाँ समझो, ई के बाद हमारा असमान स्वर आ रहा है, ई के बाद समान स्वर तो है नहीं है। कैसा स्वर है? असमान स्वर है। तो ये हमारा ई का क्या हो जाएगा? ई को क्या आदेश होगा? या आदेश हो जाएगा। तो ई या में परिवर्तित हो जाएगा, या। बाकी ये स्वर उसके साथ ही आएगा बाद में। दोनों नहीं मिला के बनेंगे, ई को या आदेश हो जाएगा। तो ई हमारा या बन गया और इसमें ये वाली मात्रा ऐसे जोड़ दो। तो ये देखो, ये आधी ता ऐसे बना दोगे, या ऐसे बनाओगे, या में एक ही मात्रा जोड़ दो प्रत्येक। ठीक, समझ में आया? जैसे देखो, अच्छा इत्यादि का करो संधि विच्छेद, समझ में आ जाएगा। क्या हो जाएगा? इति धन आदि। देखो यहाँ पर ई था और यहाँ पर असमान स्वर आ था, ई का या हो गया, वही स्वर की मात्रा यहाँ लग गई, इत्यादि। तो यण संधि में बेटा देखना सब जितने आ, आधे अक्षर आपको मिलेंगे इसमें, प्रत्येक, इत्यादि, प्रत्यय, अन्वय, मतलब जितने आधे आधे अक्षर हैं वो सब कहाँ मिलेंगे हमें? यण संधि में। ठीक। अच्छा देखो, ऐसे हमने ई का देख लिया, ऊ का देख लो, अनुधन अय। देखो अन, उ, आ और या। अब देखो उ और आ, तो उ का क्या हो जाएगा? वाह हो जाएगा। उ क्या हो जाएगा? उ किसमें परिवर्तित हो जाएगा? वाह में। और ये मात्रा ऐसे ही जुड़ जाएगी और ये हमारा ऐसे रहेगा। अब इनको मिला के देख दो तो देखो आ, हाँ, अब ये वाह है, हलंतिक था, लेकिन इसमें ये मात्रा जुड़ जाएगी तो पूरा हो गया, अन्वय बन गया। कोई समस्या? देखो अच्छा ऐसे ही सुधन आगत, अब आप ऐसे ही आपका बन जाएगा सुधन आगतम। ठीक, या हिंदी में समझ लो तो केवल माँ हटा दो, क्या बन जाएगा? तो सु उ है, उ हमारा बेटा किसमें परिवर्तित हो जाएगा? वाह में। ये मात्रा जोड़ दोगे तो ऐसे बन जाएगा, गत हो जाएगा। सु का केवल सा बचेगा तो आधा सा बचेगा, स्वागत बन गया। बताओ कोई समस्या? सही हो गया ना? आगे चलें हम लोग, यण संधि हो गई। अब इसके बाद चलते हैं हम लोग, इसके एक दो एग्जाम्पल कर लो और दो चार। ठीक, एग्जाम्पल में देख लो आप लोग, एग्जाम्पल बोलें, लिखो। जैसे क्या हो जाएगा इसका? इसको मिला के बताओ भाई, संधि बनाओ इसकी, क्या बन जाएगा? अत्याचार बन जाएगा। आगे देखो, इसका बनाओ, इसका बनाओ परिधन अटन। ना बना पाओ तो जल्दी जल्दी बोल लिया करो, परिधन अटन परिधन अटन बोलते रहो, धन ना बोलना, पर्यटन पर्यटन बोलते रहो, पर्यटन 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 ही निकलेगा ही, क्योंकि अगर हम सही उच्चारण कर रहे हैं तो वो संधि होके ही वो शब्द का प्रोनाउंसिएशन वही निकलेगा ही। पर्यटन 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 पर्यटन, तो पर्यटन ही बनेगा, है ना। तो यहां पर क्या बन जाएगा? हुआ किस वजह से? ई का हमारा या हो गया, ये आ उसी में जुड़ गया, तो हमने हलंती हटा दिया, पर या टन, अब यही रहा हमारे उस ऊपर चला जाएगा तो पर्यटन। कोई दिक्कत? अच्छा और देख लो दो चार एग्जाम्पल। विधन अभिचार, तो क्या हो जाएगा? विधन अभिचार बनाओ इसका, विधन अभिचार। तो देखो बेटा, ये वी और ऐसे ई है कर दोगे ना, अभिचार। अब यहां ई की इसमें परिवर्तित हो जाएगा, या में आ की मात्रा ये लगा दोगे तो ये हलंत हट जाएगा, ये वाह आपकी आधी हो गई और ये आ इसके साथ जुड़ गया, व्यभिचार, है ना मजेदार चीज, तो व्यभिचार बन गया इससे शब्द, ठीक। अच्छा देखो, अच्छा सुनो, व्यंजन का संधि विच्छेद करो। व्यंजन, व्यंजन का संधि विच्छेद करिए। व्यंजन से देखो कैसे क्या बनेगा। व्यंजन देखो बना क्या, या निकल रहा है ना, या निकला मतलब वा में किसकी मात्रा रही होगी भाई, ई या ई रहा होगा, यही तो या में परिवर्तित होगा, समान असमान स्वर कोई भी आ सकता है। तो ये बेटा वा में ई की मात्रा रही होगी और यहां आ रहा होगा, क्योंकि या में काहे की मात्रा है, आ की। तो वी धन अंजन, क्या है, वी धन अंजन, व्यंजन हो गया, ठीक। अच्छा आगे देख लेते हैं हम लोग, आगे आते हैं बेटा आ, हम लोग अयादि संधि में।
अयादि संधि में, ठीक? तो अयादि संधि में क्या हो जाएगा? एक मिनट बेटा, है। देखो, अयादि संधि में अब होता क्या है, पहले हम लोग चारों पढ़ लिए, अयादि संधि में होगा क्या, जैसे अगर ए या ए, ठीक, ए के साथ कोई असमान स्वर आ जाए तो इसका क्या हो जाएगा, अय। अय के साथ अगर कोई असमान स्वर हो जाए तो बेटा हो जाएगा आए। ओ के बाद अगर कोई असमान स्वर आए तो हो जाएगा अव। और अगर औ के बाद कोई असमान स्वर आए तो हो जाएगा आव। ठीक, जैसे अभी हम लोग जब पढ़े अपने स्वर, पहले स्टार्टिंग में तीन संधियों में हमने आ और दीर्घ आ को साथ में रखा, उसके बाद सभी का कराते रहे, फिर ई उ री को पहले रखा, बाद में कोई असमान स्वर आ जाए। अब लास्ट में ये बचे थे ना ए ए ओ औ, इनके बाद कोई असमान स्वर आ जाए तो ए ए आदेश होगा, आए हो जाएगा, औ हो जाएगा, आओ हो जाएगा। यहां तक बात समझ में आई। अब देखो इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे ने धन अन, तो देखो इसका बनाओ क्या बनेगा, ने धन अन है तो यहां पर देखो ने धन अन, तो बेटा ए है ना यहां पर ए, और ये असमान स्वर आ गया, तो ए को क्या आदेश हो जाएगा, आए और अन। और ये देखो ऐसे हलंतिक ना बचेगा कि नहीं बचेगा, भाई ना से हमने ए की मात्रा हटा दिया तो हलंतिक ना बचेगा। अब इस ना में आ की मात्रा जोड़ दो तो ना हो जाएगा, या में आ की मात्रा जोड़ दो या बन जाएगा नयन। समझ गए? तो ने धन अन क्या बन गया, नयन बन गया। ऐसे देखो अय और अय से देख लेते हैं, जैसे गए धन अक, तो देखो यहां पर अय की मात्रा है ना, अय की मात्रा हमने अलग करी, तो यहां पर गा हलंतिक बचेगा कि नहीं बचेगा। इसके बाद अक, ए और आई और आ मिलके, देखो आई हमारा किसमें बन जाएगा? आय में। तो आय हो गया, आय में ये वाला अक जोड़ देना और इस गा में आ जोड़ दो तो ये हो जाएगा गा, या में आ जोड़ दो या, और इसमें का तो गायक हो गया। हो गया कि नहीं हो गया? गए धन अक, गायक, नए धन अक, नायक, ठीक? तो ये बन गए। ऐसे ओ वाला देख लेते हैं। ओ वाले में हम लोग जैसे पो धन अन, तो देखो यहाँ पर ओ है, यहाँ पर आ है। ओ हमारा अव आदेश हो जाएगा, अव हो गया, ये हमारा अन ही रहेगा, यहाँ पा हो जाएगा। पा के साथ आ मिला दो, पूरी पा बन गई, वा के साथ आ मिला दो, वा बन गया, पवन। ठीक, ऐसे इसका देख लेते हैं, पौ धन अक, तो देखो यहाँ पर औ है और यहाँ पर आ है, बोलो है कि नहीं है? औ हमारा कि क्या आदेश हो जाएगा? औ को आओ आदेश हो जाएगा। तो यहाँ भाई साहब आओ लिख दो, यहाँ अक लिख दो, यहाँ पर आप पा ऐसे अलंतिक लिख दो, ये पा अलंतिक लिख दो, मिला के पढ़ लो। पा में आ जोड़ोगे तो पा, वा में आ जोड़ दोगे वा और का, पावक बन गया। कोई समस्या? ठीक, तो चलो फिर आज हिंदी देखो। अब संधि हमारी स्वर संधियाँ खत्म हुई। स्वर संधियों के साथ अगर हमारा व्यंजन के साथ स्वर या वो व्यंजन दिखे, व्यंजन के साथ स्वर या व्यंजन दिखे, तो बेटा वहाँ व्यंजन संधि होगी। सिंपल सा आपको फाइंड कर लेना है, जैसे उत धन लेख, उल्लेख, जगत धन गुरु, जगत गुरु, ठीक। तो ऐसे करके आपको व्यंजन संधियाँ उसमें हो जाएँगी, और विसर्ग के साथ अगर स्वर व्यंजन की संयोग है तो वहाँ पर विसर्ग संधि हो जाएगी। तो सिंपल सा समझने वाली ये चीजें थी आपकी हिंदी वाली स्वर संधियाँ, ठीक। तो अब जैसे मान लो आपके इसमें आ जाएगा नयन है या कोई और शब्द दे दिया गया, इसमें कौन सी संधि है? व्यंजन संधि है कि स्वर संधि है कि विसर्ग संधि है कि ए और बी दोनों? तो बताओ, अब यहाँ पर ने धन अन है, नयन है, ठीक, तो हमारी कैसी हो जाएगी? स्वर संधि हो जाएगी। ऐसे जगत गुरु अगर आ गया, जगत गुरु यहाँ पर स्वर है, विसर्ग है या व्यंजन है, तो देखो यहाँ पर हम इसको जब विच्छेद करेंगे तो पाएँगे जगत धन गुरु। अब यहाँ हमने पहले ही व्यंजन दिख गया तो मतलब व्यंजन संधि ही होगी, है ना। तो वहाँ पर हम किसको टिक कर देंगे? व्यंजन संधि को। तो चलो ठीक है बेटा, आज हम लोगों की संधि वाला प्रकरण कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे आपकी समास पढ़ लेंगे, ठीक। कारक हमने करा दिए हैं ना, कारक करवा दिए हैं, तो ठीक है, लगभग फिफ्टी परसेंट के अब हम लोग ऊपर चल रहे हैं। तो कारक करवा दिए हैं, संधि हो गई है।
इसकी प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करिए, प्रैक्टिस सेट उठाइए, जहाँ जहाँ क्वेश्चन पूछे गए हैं वो देखिए, ठीक। चलो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, तैयारी जारी रखिए, ठीक, करते रहिए, ठीक।